तो आज हम फिर से कुछ और वैकेंसीज लेकर आए हैं। ये वैकेंसीज निकली है Broadcast Engineering Consultants India Limited यानी कि BECIL में। तो आप देख सकते हैं अलग अलग प्रकार के पदों पर काफ़ी सारी वैकेंसीज निकली है। एडवर्टाइजमेंट नंबर है इक्यासी। Applications are invited for engagement of following man power purely on fixed term contract basis. तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ये वैकेंसीज हैं। और पहली वैकेंसी है हैंडीमैन या फिर लोडर की। एज लिमिट है पैंतालीस साल और आठवीं पास मांगा गया है और लोकल लैंग्वेज का ज्ञान होना चाहिए और हिंदी का भी। डिजायरेबल क्या है, इंग्लिश पढ़नी आनी चाहिए और एक साल का आपसे अनुभव मांगा गया है कार्गो हैंडलिंग में। और लोकेशन जहां पर आपकी ये वैकेंसीज निकली है रायपुर, गुवाहाटी, डिब्रूगढ़ और सिलचर में। कैटेगरी क्या है, अनस्किल्ड ये वैकेंसी है। और मंथली रेमुनरेशन कितनी मिलेगी आपको, अगर आपकी लोकेशन रहती है रायपुर और गुवाहाटी में तो आपको सैलरी मिलेगी चौदह हज़ार रुपये और अगर डिब्रूगढ़ और सिलचर मिलता है आपको लोकेशन तो ग्यारह हज़ार दो सौ छः रुपये। नेक्स्ट पोस्ट है डाटा एंट्री ऑपरेटर की। तीस साल आपकी अधिकतम आयु रह सकती है। ग्रेजुएशन मांगा गया है, कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज, दो साल का अनुभव और लोकेशन आप देख सकते हैं गुवाहाटी, डिब्रूगढ़ और सिलचर। सैलरी अलग अलग है पंद्रह हज़ार और तेरह हज़ार जगह के हिसाब हिसाब से। उसके बाद है सुपरवाइजर, एज लिमिट थर्टी, ग्रेजुएट मांगा गया है, एक साल का अनुभव, कंप्यूटर का ज्ञान। लोकेशन आप देख सकते हैं, सैलरी आप देख सकते हैं। सीनियर सुपरवाइजर, मैक्सिमम एज पैंतीस साल, ग्रेजुएशन मांगा गया है, बेसिक कंप्यूटर का ज्ञान, दो साल का अनुभव, लोकेशन देख सकते हैं आप। और जो कैटेगरी है वो हाईली स्किल्ड है, यानी कि आपके पास स्किल्स होनी चाहिए। और सैलरी कितनी है, बीस हज़ार और अठारह हज़ार लोकेशन के हिसाब से। Age relaxation will be considered for already engaged और experienced people from cargo industry. तो जिनके पास कार्गो कार्गो इंडस्ट्री से एक्सपीरियंस है उन्हें एज रिलैक्सेशन दी जाएगी और जो ऑलरेडी इस फील्ड से जुड़े हुए हैं उन्हें भी रिलैक्सेशन दी जाएगी। Number of positions may be increase decrease on need basis, तो बढ़ाई या घटाई जा सकती है vacancies. The man power be deployed in phased manner as per requirement, तो आपको कहीं पर भी भेजा जा सकता है रिक्वायरमेंट के हिसाब से। No candidate can claim as a right, तो आप अधिकार के रूप में ये नहीं कह सकते कि आप मुझे यहाँ पर लगा दीजिए। Some of the candidates may also be deputed to Dimapur from Guwahati and Dibrugarh, तो गुवाहाटी और डिब्रूगढ़ से हटाकर आपको डीमापुर में भी लगाया जा सकता है। Selection engagement will be made as per the prescribed norms and requirement of the job, तो आपकी सिलेक्शन कैसे होगी वो आपको बता दिया जाएगा जो भी प्रिस्क्राइब नॉर्म्स होंगे। टी ए डी ए आपको नहीं दिया जाएगा रिटन एग्जाम के लिए। Application must be submitted online only, तो आपको ऑनलाइन आवेदन करने हैं। B E C I L dot com पर जाकर वहाँ पर आपको कैरियर सेक्शन नाम का एक ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर जाकर आप अपने आवेदन कर सकते हैं। Candidate must review their application form, तो आप फॉर्म फिल करने से पहले सभी जानकारी जुटा लें कि आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरी है क्या नहीं। In case of any doubt तो आपको एक ईमेल आईडी भी दी गई है, इस ईमेल आईडी पर आप संपर्क करके अपनी जो क्वेरीज हैं उसका सोल्यूशन ले सकते हैं। Khushwinder Singh at B E C I L dot com या फिर Mahesh Chand at B E C I L dot com, और आपको फ़ोन नंबर भी दिया है, इस पर भी आप संपर्क कर सकते हैं। लास्ट डेट क्या है, सात अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस। अप्लाई कैसे करना है मैंने आपको बताया, B E C I L dot com पर जाकर आप अप्लाई कर लेना, या फिर डायरेक्ट लिंक भी है B E C I L registration dot com, यहाँ पर भी आप जाकर अप्लाई कर सकते हैं।
Registration to be completed in seven steps, तो सात जो आपको स्टेप्स दिए गए हैं इनमें आपको कंप्लीट करना होगा। पहला होगा select advertisement number, basic detail डालनी है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालनी है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, प्रीव्यू करना है, मॉडिफाई करना है, ऑनलाइन पेमेंट करनी है और उसके बाद आप सबमिट कर पाएंगे। अब बात करते हैं फीस की। जनरल कैटेगरी की है साढ़े सात सौ रुपये। अगर आप एक से अधिक पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो दूसरे पद के लिए आपसे केवल पाँच सौ रुपये लिए जाएंगे, साढ़े सात सौ नहीं लिए जाएंगे। पहले पद के लिए साढ़े सात सौ, दूसरे पद के लिए पाँच सौ। अगर तीसरे के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो भी पाँच सौ रुपये। ऐसे ही ओबीसी के लिए साढ़े सात सौ, एस सी एस टी के लिए साढ़े चार सौ और ई डब्ल्यू एस के लिए साढ़े चार सौ है। आगे आप देख सकते हैं। और जो जी एस टी है, जो अलग से पेमेंट करते वक्त जो चार्जेस लगते हैं वो भी आपको पे करने होंगे। बाकी आप पढ़ लीजिएगा, अगर आपको कुछ समझना है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर जो आपको ऊपर ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर दिए गए थे, अगर आपको कोई क्वेरी है, आती है तो आप वहाँ पर भी संपर्क कर सकते हैं, जो ये नंबर दिए हैं और जो ईमेल आईडी दी है। तो ये थी vacancies broadcast engineering consultants India limited में। अगर आप इच्छुक हैं, एलिजिबल हैं तो जरूर अप्लाई करें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर आपको ऑल इंडिया लेवल की सभी वैकेंसीज की जानकारी दी जाती है।